छत्तीसगढ़ सहित पूरे देश में सीमेंट के दामों को लेकर लगातार हाय तौबा मची हुई है। ऐसे में एक सीमेंट कंपनी के अफसर की करतूत ने सबको हैरान कर दिया है। ये शख्स अंबुजा सीमेंट छत्तीसगढ़ का चीफ मैन्युफैक्चरिंग अफसर है और नाम है रामभव गट्टू, जिसे को संबलपुर विजिलेंस ने रिश्वत देने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है। ये घटना ओडिशा के बरगढ़ जिले में हुई, जहां गट्टू Collector Aditya Goel से मिलने पहुंचे थे, जहां रिश्वत देने के प्रयास में गट्टू रंगे हाथों पकड़ा गया। बताया जा रहा है कि गट्टू कलेक्टर से मिलने उनके कार्यालय पहुंचे हुए थे, जहां उन्होंने Collector Aditya को गुलदस्ता भेंट करते हुए मिठाई का पैकेट सौंपा। कलेक्टर को इस मिठाई के डब्बे पर शक हुआ तो उन्होंने मिठाई के पैकेट को खोलने के लिए अपने चपरासी को निर्देशित किया और जब चपरासी ने मिठाई का डब्बा खोला तो कलेक्टर की आंखें भी फटी की फटी रह गईं, क्योंकि इस डब्बे में पांच पांच सौ रुपए की चार गड्डियां मिली। सीमेंट अफसर की ये करतूत देख कलेक्टर ने तुरंत गट्टू को हिरासत में लेते हुए संबलपुर विजिलेंस को सूचना दी। विजिलेंस टीम ने त्वरित कार्रवाई करते हुए गट्टू को मौके से ही गिरफ्तार कर लिया। वैसे कलेक्टर को रिश्वत देने वाले सीमेंट कंपनी के अफसर और कलेक्टर की इस कार्रवाई को लेकर आप क्या कहेंगे? अपनी राय भी जरूर comment करें।